मिली जानकारी के मुताबिक भारत ने दक्षिण कोरिया से इस्पात, चावल और झींगा जैसे कुछ उत्पादों के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए अधिक बाजार की मांग की है। दोनों देशों के बीच मौजूदा मुक्त व्यापार समझौते के लिए बातचीत चल रही है। भारत ने वार्ता में इन मुद्दों को उठाया है। इसे आधिकारिक रूप से व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता सीईपीए कहा जाता है। यह समझौता जनवरी 2010 में परिचालन में आया था। समझौते के अद्यतन पर वार्ता का दसवां दौर चल रहा है। मिली जानकारी के मुताबिक अधिकारियों का कहना है कि हम इस्पात, चावल और झींगा जैसे उत्पादों के लिए अधिक बाजार पहुंच की मांग कर रहे हैं। साथ ही बैठक में भारत ने दक्षिण कोरियाई कंपनियों द्वारा भारतीय इस्पात नहीं खरीदने का मुद्दे भी उठाए हैं। अधिकारियों का कहना है कि भारत में कोरियाई कंपनियां भी दक्षिण कोरिया में अपनी स्थानीय कंपनियों को ऑर्डर देती हैं, इसलिए यह भारतीय कंपनियों के लिए दोहरी मार है। वहीं कोरियाई पक्ष ने यहां मूल्य प्रतिस्पर्धात्मकता बढ़ाने के लिए कहा है। चावल पर दक्षिण कोरिया में पाँच लाख टन का शुल्क दर कोटा है। इसके तहत उन्होंने पांच देशों चीन, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, थाईलैंड और वियतनाम को चार दशमलव आठ लाख टन का कोटा दिया है और बाकी देशों के पास केवल बीस हजार टन का कोटा है। आपको बता दें कि भारत अन्य श्रेणी में है, इसलिए अधिकारियों का कहना है कि हम या तो भारत को विशिष्ट श्रेणी में रखने या अपना कोटा बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। दक्षिण कोरिया में चावल पर 513 प्रतिशत का आयात शुल्क है, वहीं झींगा पर 5 प्रतिशत का आयात शुल्क है। भारत ने बढ़ते व्यापार घाटे पर चिंता जताई है। भारत का दक्षिण कोरिया को निर्यात 2022 से 23 में 6.65 अरब डॉलर रहा था। 2021 से 22 में यह 8 अरब डॉलर था। वहीं आयात 2022 से 23 में 21.22 अरब डॉलर और 2021 से 22 में 17.5 अरब डॉलर था। Bureau report, Market Times TV.